Hey guys welcome back to my YouTube channel. और गाइस इस बार जो है आप लोगों के लिए बहुत बढ़िया गाड़ी लेके आए हैं। जिन लोगों का बजट बुलेट का लेना नहीं होता, लेकिन बुलेट जैसी कभी कभी फीलिंग लेनी होती है या क्रूजर बाइक में जो है सस्ते में भाई सेगमेंट में ढूंढते हो ना, तो उन्हीं लोगों के लिए एकदम बहुत बेस्ट बाइक लेके आया हूँ। यहाँ पे मैंने भी उस बाइक को जो है पर्सनली अपने लिए परचेस करी, तीस जून को मैंने परचेस करी थी। और यहाँ पे खड़ी हुई है बजाज की avenger one sixty two twenty मैंने नहीं लिया था, वो बिल्कुल ही क्रूजर हो जाती है। साथ में जो है सिटी में भैया हम हैं कॉलेज स्टूडेंट, तो हमको भी चाहिए एवरेज। अब इसका एवरेज कितना होने वाला है, mileage आपको बताने वाले हैं। सिटी में गाड़ी चलाने में कैसी, मैं इसको जो है एक हज़ार से ज़्यादा किलोमीटर चला चुका हूँ, प्लस एक महीने से ये गाड़ी के ऊपर हो रहा है। मैंने तीस जून को लिया था और आज मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तो आज है दो सितंबर। तो जल्दी से गाड़ी के बारे में बात करते हैं। गाड़ी में भैया सबसे पहले इंजन के बारे में बात करते हैं। इसमें तो इसमें जो है इंजन भाई देख सकते हो, यहाँ पे जो है 160 सीसी का जो है इंजन लगा हुआ है, जो कि single cylinder twin spark DTSI fuel injected four stroke two valve air cooled engine है, जो कि आपका एक यहाँ पे भी जो है क्या कहते हैं स्पार्क दिया हुआ है आपका, साथ में जो है आपको इस साइड भी जो है स्पार्क दे के रखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा। और इसमें ये पावर भाई आपकी प्रोड्यूस करता है 15 हॉर्स पावर की जो है आपकी प्रोड्यूस होती है 8500 आरपीएम पे। और इसका जो है टॉर्क है 13.7 न्यूटन मीटर का टॉर्क है, जो कि 7000 आरपीएम पे ये प्रोड्यूस करता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके आगे के पार्ट की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके हेडलाइट और इंडिकेटर्स के बारे में। तो गाइस इसमें हेडलाइट जो है काफ़ी बढ़िया दे के रखी हुई है। इसका जो विजिबिलिटी एरिया है, जो आपको गाड़ी चलाते हो तो आपको अच्छा एरिया जो है आपको दिखाई देता है लो बीम और हाई बीम पे। अगर आप हाईवे पे चलेंगे तो आपको बहुत अच्छे से पता चलेगा कि इसकी लो बीम और हाई बीम है। हालांकि इसमें जो है हैलोजन बल्ब लगा हुआ है, ये थोड़ा सा इसमें जो है डिसएडवांटेज है, लेकिन आपको ये इसका जो है हैलोजन लैंप जो भी है लगा हुआ है, इसकी रेंज अच्छी है। और आप ये देख सकते हो नीचे जो है एलईडी लाइट दिया हुआ है, डीआरएल का काम करता है भाई। ये आपकी गाड़ी स्टार्ट होने के बाद ही चलेगा, इग्निशन ऑन करने से ऐसे नहीं चलता है। देखिए गाइस आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने जो है इसका इग्निशन ये ऑफ था, मैंने इसको ऑन कर दिया ना, तो इग्निशन ऑन करने के बाद भी जो है यहाँ पे ये लाइट नहीं जलती है। बट अगर मैं इसको गाड़ी को जो है किल स्विच बटन जो है यहाँ से मैं ऑन कर देता हूँ, जैसे मैं गाड़ी को ऑन करता हूँ तो तुरंत यहाँ पे जो है ये लाइट ऑन हो जाती है। और बात करते हैं आप गाइस इसके इंडिकेटर के बारे में। इंडिकेटर भी जो है इसके जो है हैलोजन वाले हैं, ये एलईडी इंडिकेटर्स नहीं दिए हुए हैं। और इसका लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आता है, अच्छी खासी हाइट है, लेकिन मेरे को ये गाड़ी कंफर्ट के मामले में अच्छी लगती है। और रॉयल इनफील्ड जो बुलेट आती है उसके जैसे जो है कहीं कहीं से मुझे जो है लुक मिल जाता है भाई, ब्रॉड लुक लगता है भाई। एक तो मैं भी ब्रॉड, ऊपर से गाड़ी भी ब्रॉड, तो जब चलता हूँ ना तो एक अच्छी वाइब आती है, अंदर से फीलिंग आती है गुड वाली। और सामने बात करते हैं दो सौ अस्सी एम एम का जो है ये भैया डिस्क ब्रेक लगा हुआ है और ये single channel ABS system इसमें दिया हुआ है। अब यहाँ पे टायर के बारे में बात करते हैं, इसमें टायर कितना लगा हुआ है आगे, तो ये देख सकते हो, यहाँ पे देख रहा होगा नब्बे नब्बे सत्रह इंच का जो है इसमें टायर लगा हुआ है, जो कि काफ़ी बढ़िया टायर है। और गाइस इसका जो एलॉय व्हील का जो आप देख सकते हो ये डिज़ाइन जो दिया हुआ है दिया हुआ है ये जो ट्वेल्व स्पोक से जब आपकी गाड़ी चलती है ना तो एकदम बहुत सुंदर लगती है। और आगे का टायर जो है पतला है नाइन्टी, और पीछे का टायर के बारे में बात करते हैं, पीछे का टायर जो है ब्रॉड है, काफ़ी अच्छा है। पीछे से भी जो लुक है वो काफ़ी बेहतरीन आता है, देख सकते हो पीछे से ऐसा लुक लग रहा है।
और पीछे के टायर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो है 130 90 15 इंच और गाइस इसमें जो है 15 इंच का एलॉय दिया हुआ है। और ये देख के आपको लग रहा होगा कि यार ये पीछे डिस्क ब्रेक है, ये डिस्क ब्रेक नहीं है, ये इन्होंने जो है आर एल पी जो है लगा के दिया हुआ है। इससे क्या होता है, जो लोग स्टंट जैसे कर, से करते हैं तो ब्रेक मारने पे पिछला पहिया उठाते हैं तो ये जो है पिछले पहिए को लिफ्ट नहीं होने देती है। पीछे जो है ड्रम ब्रेक लगा हुआ है एक सौ तीस एम एम का और काफ़ी बढ़िया है। और अब बात करते हैं इसके एग्जॉस्ट के बारे में। हालांकि ये क्रूज़र बाइक है, जब आप चलाओगे तो इसका एक अलग ही फीलिंग आती है। और जब चलो आपको जो है एग्जॉस्ट भी सुना देते हैं कैसा है, ये देखिए एग्जॉस्ट तो फिर भी ठीक है, बढ़िया है, मज़ा आ जाता है। लेकिन इसमें मेरे को एक चीज़ की जो है कमी लगती है, वो ये है कि इसमें का जो फ्यूल इंडिकेटर है, आपको ये फ्यूल इंडिकेटर गाइस ये है, ये धोखा दे देता है। <laughs> आप अगर इसमें मान लो कभी-कभी मेरे साथ ऐसा हुआ था, मैंने पाँच सौ रुपये की इसमें पेट्रोल डलाया और ये पाँच सौ रुपये में पूरी टंकी फुल हो जाती है। हालांकि इसमें जो पेट्रोल की जो कैपेसिटी है, फ्यूल कैपेसिटी, वो कैपेसिटी इसकी तेरह लीटर की, यानी कि इसमें जो है तेरह लीटर का पेट्रोल पड़ता है। बट मैंने पाँच सौ में डलाया यार, पाँच सौ में इसमें का जो है फुल दिखा रहा है। और कभी-कभी तो मैं डलाता हूँ तो वो बढ़ता नहीं। तो इस चीज़ का जो है बजाज की सारी गाड़ियों में जो थोड़ा बहुत जो है फ़र्क रहता है। यहाँ पे गाइस हम लोग बात करते हैं इसके ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में। इसका ग्राउंड क्लियरेंस कितना है, इसका ग्राउंड क्लियरेंस जो 169 mm का है। तो भाई बहुत सारे लोग होते हैं जो कि सोचते हैं कि यार इसका ग्राउंड क्लियरेंस कम होगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये बाकी गाड़ियों में जितना ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है उतना ही जो आपको ग्राउंड क्लियरेंस जो है इसमें भी मिलता है। हालांकि इसकी सीट की हाइट जो है 737 मीटर है, जो कि कम है as comparison to Raider Raider, क्योंकि ये क्रूज़र बाइक है, थोड़ी सी हाइट, और जिनकी हाइट कम होगी यार उनको गाड़ी चलाने में बहुत आराम भैया लगता है। लॉन्ग टूर पे जो भी गाड़ी चलाएंगे तो उनको जो बहुत कंफर्ट फील होगा, इसलिए इसका लेकिन जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो जो है बाकी गाड़ियों के इतना ही जो है ग्राउंड क्लियरेंस है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो यार यहाँ पे देख सकते हो आपको स्पीडोमीटर मिलता है भाई, और उसके बाद जो यहाँ पे बजाज का सिंबल दिखाई देता है आपको, ये एबीएस का जो इंडिकेटर है, यहाँ पे एबीएस आपको पता चलता है। और ये आपको जो है इसमें फ्यूल इंडिकेटर दिखाई देता है, यहाँ पे न्यूट्रल दिखाई देता है आपको, न्यूट्रल, और यहाँ पे आपको जो इंडिकेटर दिखाई देता है भाई, दिखाई दे रहा होगा। और ये जो है आपको यहाँ पे जो है बैटरी वाला दिखाई देता है, और साथ में जो है आपको इंजन चेक लाइट बटन दिखाई देता है, दिखाता हूँ, ये देख सकते हो गाइस। और ऑन करते ही जो है ये गायब हो जाएगा। और फ्यूल कैपेसिटी मैंने आपको बता के रखा हुआ है। हैंडल में क्या क्या मिलता है चलिए वो भी बताते हैं आपको। हैंडल में भाई ये आपको जो है पास करने वाला बटन दिया हुआ है, यहाँ पे आपको जो है लो बीम हाई बीम है, साथ में ये इंडिकेटर के बटन दिया हुआ है, ये हॉर्न है, हॉर्न एक बार सुन के देखिए। और यहाँ पे आपको जो है सेल्फ वाला बटन दिया हुआ है, ये आपका जो है लाइट को ऑन ऑफ करने वाला है, ये क्विल स्विच बटन दिया हुआ है। और बाकी गाइस यहाँ पे जो है मिरर्स दिए हुए हैं, देख सकते हो मिरर्स में अभी जो है वीडियो बन रही है। और इसकी सीट की हाइट जो मैं बता रहा था ये देखो गाइस, बड़े आराम से ये अभी जो है डबल स्टैंड पे लगा हुआ है, साथ में जो आपको ये साइड स्टैंड भी यहाँ पे दिया होता है। साइड स्टैंड भी जो आपका जो है अगर लगा होगा यहाँ पे तो आपको जो है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में शो कर जाता है।
ये देखो गाइस, यहाँ पे आपको ओडोमीटर भी दिया हुआ है। ये देखो मैंने अभी गाड़ी को ऑन किया और यहाँ पे आपको साइड स्टैंड का जो है शो करने लगा कि साइड स्टैंड लगा हुआ है, तो गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी। अब यहाँ पे बात करते हैं गाइस इसके सस्पेंशन के बारे में। इंडिकेटर चल रहा है, इंडिकेटर को बंद कर देते हैं। ये भैया यहाँ पे देख सकते हो सस्पेंशन लगा हुआ है टेलीस्कोपिक विद वन थर्टी एम एम के जो है फॉक टेबल लगा हुआ है। ये भाई शॉक जो है आपके जो है एब्जॉर्ब भी कर लेते हैं और इसमें जो है सस्पेंशन इसका काफ़ी बढ़िया है। आगे वाले तो काफ़ी बढ़िया, आप जब गाड़ी ड्राइव करोगे तो आपको ऑटोमेटिक जो है सस्पेंशन पता चल जाएगा। पीछे भी जो है दो आपको जो है सस्पेंशन दे के रखा हुआ है। इसमें मोनोशॉक सस्पेंशन नहीं दिया हुआ है क्योंकि ये suspension as comparison to monoshock suspension के ज़्यादा बेटर होते हैं। और फिलहाल गाड़ी जो है थोड़ी सी इधर आ चुकी है, उसको भी जो अभी सही करते हैं। और इसमें जो है चेन ड्राइव लगी हुई है, देख सकते हो बेल्ट वाला नहीं यूज़ किया हुआ है। ये चेन जो है इसमें जो है पूरी गाड़ी में इस्तेमाल करी गई हुई है। यहाँ पे आपको सिंगल स्टैंड भी मिलता है, डबल स्टैंड भी मिलता है। और ये फाइव स्पीड के जो है इसमें गियर बॉक्स दे के रखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं एक नीचे बाकी सारे ऊपर आपको जो है इसमें गियर सिस्टम मिलता है। बाकी गाइस इसमें जो है आपको सिंगल सीट मिलती है, यहाँ पे आपको कोई भी स्प्लिट सीट नहीं मिलती और ये कंफर्टेबल सीट बाकी में ज़्यादा है। अगर आप इसमें भाई लॉन्ग ड्राइव करते हो, मैं भी जैसे कि लॉन्ग ड्राइव कर रहा हूँ, तो इसमें जो है भैया आराम बहुत मिलता है और इसमें थोड़ा सा जो है आपको बैक रेस्ट मिलता है। अगर आप टू ट्वेंटी वाली लोगे ना तो आपको भाई पिलियन के लिए भी जो है बैक रेस्ट बहुत बढ़िया मिल जाएगा। और टू ट्वेंटी जो है वो बिल्कुल ही क्रूज़र है, उसमें जो है विंडशील्ड भी बहुत अच्छी लगी हुई है और यहाँ पर छोटी सी जो इसमें विंडशील्ड लगी हुई है। और बाकी इसका जो है सामने से तो लुक जो है काफ़ी बढ़िया आता है, रेडियल टायर्स दिए हुए हैं भैया। और अब बात करते हैं इसका प्राइसिंग के बारे में, तो ये मेरे को लखनऊ में पड़ी थी शायद एक लाख सैंतालीस हज़ार की ऑन रोड है। और अगर आपको फाइनेंस कराना है तो सारी फाइनेंस वाइनेंस की जो है फैसिलिटी आपको बहुत आराम से हो जाती है। और इसके बारे में बात कर लेते हैं इसका mileage, क्योंकि यार इसका जो है पेट्रोल सही से नहीं बताता, तो mileage में जो है गाइज थोड़ा सा धोखा देना होगा। तो mileage इसकी जो है अभी तक की मैंने देखा हुआ है, सर्विस से पहले अगर आप mileage देखने की बात करें तो सर्विस से पहले ये मुझे तीस से पैंतीस का एवरेज देती थी और इस टाइम जो है पैंतीस से चालीस का दे रही है। तो ये पहली सर्विस और पहली सर्विस की कॉस्ट जो आई थी मुझे लगभग सात सौ साढ़े छः सौ ऐसे रुपये की जो है मेरे को कॉस्ट आई थी। और इसमें जो है इसके मिरर्स जो है काफ़ी बढ़िया हैं, इसमें आपको बढ़िया वाइड लुक मिलता है और इसमें काफ़ी अच्छी जो है आपको विजिबिलिटी भी आती है। तो यार कैसी लगी Bajaj Avenger की वीडियो कमेंट सेक्शन में बताना ज़रूर, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ भी सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो।